हेलो गाइज मेरे नाम है साजी सैफी और मेरे चैनल टेक्निकल सैफी हैं मैं आप सभी का तही दिल से वाइलकम करता हूँ दोस्तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताँगा कि आप किस तरह से अपने मुवाइल की स्क्रीन को दूसरे के मुवाइल पर देख सकते हैं यहां दोस्तो आज से पहले आपने ये सुना होगा कि हम अपने मुवाइल की स्क्रीन को मोस्टली टीवी पर कास्ट करते हैं यानि कि स्क्रीन मिररिंग हम जिसे कहते हैं बढ़ दोस्तो आज के इस वीडियो में हम mobile to mobile screen mirroring के features को use करके देखेंगे और मैं आपको पताऊँगा कि आप इस काम को किस तरह से कर सकते हैं तो चलिए दोस्तो फाइनली अब वीडियो को शुरू करते हैं तो जैसा ही गाईज अब आप देखें मेरे पास यहां पर दो फोन है एक मेरे पास realme का फोन है और एक redmi का फोन है तो दोस्तो आज के इस वीडियो में आपको realme के phone की screen को redmi के phone की screen पे यूज करके दिखाऊँगा और दोस्तो redmi के phone की screen को मैं realme के phone पे आपको चला के दिखाऊँगा तो दोस्तो इसके लिए आपको simply करना क्या है सबसे पहले वीडियो के description में आपको एक link दिया है उस link पे click करने के बाद आपको एक application को download करना है जिसका नाम है apower mirror आप इस application को अपने phone के अंदर डाउनलोड कर लेते हैं और हाँ यह application आपको अपने दौनों phone के अंदर ही install करके रखनी है आपको अपने दौनों phone को wifi और hot spot के जरिए connect करना है चलिए मैं आपको अपने phone को connector के दिखाता हूँ तो दोस्तो आप किसी भी phone का wifi खोल सकते हैं और किसी भी phone का hot spot खोल सकते हैं इसमें आपको किसी तरह का कोई भी confusion नहीं होना चाहिए चलिए दोस्तो मैं अपने realme phone का hot spot खोल देता हूँ और डोस्तो रेड्मी phone का हम wifi खोल देते हैं और अपने phone को connect कर लेते हैं जैसे ही आप application को open करते हैं, तो इसका interface आपको कुछ इस तरह देखने को मिलेगा. अब दोस्तों, suppose करिए आपको Redmi के phone की screen को Realme के phone पर देखना है. तो इसके लिए simply आपको करना क्या है, या bottom में आपको तीन option देखने को मिल जाते हैं, इस application के एक home और एक mirror का और एक more का. इस पर tap करना है, और tap करने के बाद यहाँ आपको start now को एक option देखने को मिलेगा, इस पर click करना है. और जैसी दोस्तों, आप इस पर click करते हैं, तो आपके phone की screen है, यानि कि आपके Redmi के phone की screen Realme के phone पर पहुँच गई. जैसा को इस question keep a smartphone ने, अपने Redmi के phone के अंदर वीडियो को प्ले करती हैं। तो जैसा ही आप देखें मैं अपने Redmi के फॉन पर वीडियो पिले की है चलिए हम इसको रूटेट कर लेते हैं और उसके बाद हम देखते हैं कि इसकी जो क्वालिटी है वह हमें कैसी देखने को मिलती है जैसी क्वालिटी आपको मैं फॉन के अंदर मिलती है वही आपको आपको क्लिक करते हैं तो आपको क्लिक करते हैं तो आपके सेकंड फॉन के मॉडल को सर्च न कर ले अभी जैसा कि आप देखें रेडमी के फॉन के अंदर मुझे मिल चुपा है अब आपको करना क्या है इस पर क्लिक करते हैं तो इस पर क्लिक करते हैं तो इस्टार्ट पहले आंदर रेल्वी फ़ॉन देर्मिं पडुश्स कर सकते हैं आप पाल सब्सक्राइजां को और आपको सेटिंग में यह कर एक shepherd drill इन प्यवालिटी में टो यह शै controversy कर शेलाएज को मैं सेटिंग 2 में उस हम सीटिंग 2 स्वाइज एक शेया आपको mirroring resolution का एक option मिल जाता है जिसमें आप full HD तक की screen mirroring कर सकते हैं इस software की मदद से और उसके बाद तो यहाँ mirroring definition का भी option मिल जाता है जो की ultra तक का आपको option दे देता है और उसके बाद यहाँ आपको और भी काफी सारे features मिल जाते हैं जने आप अच्छे से देख सकते हैं और यूज कर सकते हैं बैसे इसके अंदर main features था mirroring resolution का अगर mirroring करते वक्त अगर आपकी skin कहीं lag कर रही है तो आप यहाँ से resolution को कम यदादा कर सकते हैं जैसे ऐसे अगर आपकी skin full HD को support नहीं कर रही है तो आप यहाँ से 720P को सेलेक्ट कर सकते हैं जिससे कि आपके phone की screen mirroring का features है वो काफी ज़्यादा smooth रहे और काफी अच्छे से work करें तो खेर दोस्तो इस तरह से आज की इस video मैंने आपको बताया है कि आप किस तरह से अपने एक phone की screen को दूसरे phone पर देख सकते हैं अब आप मुझे comment करके बताये कि आप इस features को जानने के बाद आप इसका use किस तरह से करेंगे और किस काम के लिए करने वाले हैं तो खेर दोस्तो फिलाल इस video में सरफ इतना ही था और मुझे उम्मीद है कि आपको ये video पसंद आया होगा अगर आपको ये video पसंद आया है तो प्लीज आप इस video को लाइक कीज़े शेर कीज़े और साथी साथ चैनल को सब्सक्राइब परना बिल्कोल न भूला तो चलिए फिलाल इस video को finish करते हैं और मिलते हैं ऐसी एक और मज़धार video के साथ